इस वीडियो में हम Robin Sharma के द्वारा कुछ अमेजिंग लाइफ लेसन्स की बात करेंगे, जो कि उन्होंने अपनी बुक में लिखे हैं। Lesson 1, खेल में अपनी जान झोंक दें। Audio book by millionaire minds. कई लोगों से मैं ज़्यादातर असफल हूँ। हर वक्त मैं असफल होते रहता हूँ। व्यापार में असफल, रिश्तों में असफल, जीवन में मैं असफल ही हुआ हूँ। मैं ताज्जुब करता था कि मैं असफल क्यों हो रहा हूँ। जीवन के साथ खेलने की मुझे आदत सी हो गई थी। मैं खतरनाक बीमारी और असीम उत्पीड़न से ग्रस्त था, लेकिन अब मैं उससे बाहर निकल चुका हूँ। अच्छे जीवन की ओर चलते हुए मुझे कई ठोकरें खानी पड़ी। असफलता ही महानता की कीमत है। उच्च उपलब्धि पाने के लिए असफलता जीवन का एक अनिवार्य अंग है। परिवर्तन गुरु के रूप में लोकप्रिय डेविड केली ने लिखा है, तेज असफलता ही जल्द सफलता का रास्ता है। जब तक आप अपना सुरक्षित क्षेत्र छोड़कर जोखिम नहीं उठाते, आप जीत हासिल नहीं कर सकते। जोखिम नहीं तो पुरस्कार भी नहीं। अपने सपनों को पूरा करने के लिए आप जितना ज़्यादा जोखिम उठाओगे, उतना ही ज़्यादा असफलता पाओगे। हमारे बीच कई ऐसे लोग हैं जो एक सुरक्षितता भरे कवच में रहना पसंद करते हैं। 20 साल तक वही नाश्ता, 20 साल तक उसी रास्ते से ऑफिस जाना, 20 साल तक एक ही तरह की बातचीत और 20 साल तक वही सोच। इस तरह के जीवन जीने वाले पर प्रतिक्रिया देने वाला मैं कोई नहीं हूँ। अगर आप इसी तरह के जीवन में खुश हैं तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस तरह के जीवन जीने वाला खुश होगा। अगर आप वही कर रहे हैं जो आप करते आ रहे हैं, वही पा रहे हैं जो पाते रहे हैं। आइंस्टाइन ने पागलपन की व्याख्या करते हुए कहा है कि पागलपन वह है जो एक ही काम एक ही तरीके से करते रहना, लेकिन हर बार उसका नतीजा अलग-अलग लाने की कोशिश करें। अभी तक ज़्यादातर लोग अपना जीवन इसी तरह जीते हैं। जीवन में आनंद तभी आता है जब आप काम में जी जान लगा देते हैं और संभावनाओं का फ़ायदा उठाते हैं। आप असफलता के अनुभव से शुरू कर सकते हैं, लेकिन ज़रा सोचिए, सफलता पाने के लिए कई बार कोशिशें करनी पड़ती हैं। विश्व स्तर पर पहुंचने के लिए असफलता प्रक्रिया का सिर्फ एक हिस्सा है। प्रबंधन सलाहकार टिम पीटर्स ने कहा है, कड़ी मेहनत ही उत्कृष्टता की निशानी है। विश्व की सबसे सफल कंपनियों को अन्य के मुकाबले असफलता का सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ा है। विश्व के सबसे सफल इंसानों को भी आम आदमी के मुकाबले ज़्यादा नाकामियों से जूझना पड़ा है। मेरे हिसाब से विफलता वह है जो आप अपने सपनों को साकार करने के लिए मेहनत और हिम्मत नहीं करते।
वास्तविक जोखिम वही है जो बिना जोखिम ज़िंदगी जीते हैं। मार्क ट्वेन ने अपने निरीक्षण में लिखा है, आज से 20 साल बाद आप किए हुए काम को लेकर निराश होने के बजाय उन काम को लेकर निराश हो जाइए जो आपने नहीं किए। वास्तविक जोखिम वही है जो बिना जोखिम ज़िंदगी जीते हैं। तो चलो, अब आज के दौर में आगे बढ़ते हैं। अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट में एक अच्छा टेबल बुक कर लें अपनी अगली उड़ान के लिए। अपना टिकट प्रथम श्रेणी में तब्दील करवा लें। अपने सहयोगियों से कहें कि मिलकर सोच समझकर काम करें। घर पर अपनी प्रियतमा से अधिक प्यार देने के लिए कहें, मैं आपको हिम्मत देता हूँ, आप यह करें। आप यह याद रखिए कि अगर आप खेल नहीं खेलेंगे तो उसमें जीतेंगे कैसे? Lesson 2, खुली हवा में सांस लें। Audio book by millionaire minds. मैं अपने बच्चों के साथ एक दिन टेनिस कोर्ट पर था। मेरे बच्चे बहुत अच्छा टेनिस खेलते हैं, लेकिन मैं एक बॉल बॉय जो कि एक टेनिस कोर्ट पर गेंद लाकर देने वाला होता है, उससे अच्छा नहीं हूँ। एक अधेड़ उम्र का इंसान जो शायद उम्र के सत्तरवें वसंत में पहुँचा था, मेरे पास आया और बातचीत करने लगा। उसे देखकर लगता था कि वह काफ़ी अमीर है और उसी तरह उसने अपना जीवन भी जिया है। थोड़ी देर बाद उसने अपनी आँखें बंद कर ली और मंद मंद मुस्कुराने लगा। मैंने उनसे पूछा, क्या चल रहा है? उन्होंने जो उत्तर दिया उसे मैं कभी भी नहीं भूल सकता। उन्होंने कहा, ओह कुछ नहीं, मैं सिर्फ खुली हवा में सांस ले रहा हूँ। जीवन में जो कुछ बेहतरीन सुख होते हैं वह बेहद सरल होते हैं। इन सुखों से अपना जीवन समृद्ध करने पर दिल और खुशहाल हो जाता है। अधिक से अधिक चाहने के इस युग में ज़्यादा पाने और ज़्यादा हासिल करने के लिए दौड़ में जब कोई इस तरह का जीवन इस साधारण सुख की बात करता है तो बहुत अच्छा और खुशगवार लगता है। मैं जीवन के लिए भौतिक सामग्री जुटाने के खिलाफ नहीं हूँ। एक संन्यासी जिसने अपनी संपत्ति बेच दी, कोई ऐसा घोषणा पत्र नहीं है कि जिस पर चलते हुए आप पैसा ना कमाएँ और अच्छा जीवन ना जिएं। मैं सिर्फ इतना ही संदेश देना चाहता था कि अच्छा जीवन जीने के लिए क्या ज़रूरी है यह याद रखें। बीएमडब्ल्यू चलाना, प्राडा के कपड़े पहनना, फोर सीजन होटल में रहना और ढेर सारा पैसा कमाना आदि चीज़ें अगर आपको खुश रखती हैं तो इसका मतलब सिर्फ इतना ही है कि आपका जीवन भौतिक सुखों से भरा है। और मैं यह भी नहीं कहता कि इसमें कुछ गलत है जिसके लिए आप खुद ही दोषी करार दें, लेकिन आपसी संबंध, काम को अच्छी तरह साकार करना, विश्व की सैर करना, प्रकृति की महिमा का आनंद लेना, जैसे कि सुंदर सूर्यास्त या सितारों से सजे आसमान में पूनम का चाँद देखना, कृपया इन बुनियादी लेकिन सुंदर खजाने को भी ना भूलें। जीवन के कुछ सबसे अच्छे सुख इतने सरल भी होते हैं।
जीवन के कुछ सबसे अच्छे सुख इतने सरल भी होते हैं। जीवन में जो कुछ बेहतरीन सुख होते हैं, वह बेहद सरल होते हैं। इन सुखों से अपना जीवन समृद्ध करने पर दिल और खुशहाल हो जाता है और आप मीठी हवाओं के झोंके को महसूस कर सकते हैं। Lesson 3, सोचने के लिए वक्त निकालें। Audio book by millionaire minds. मैं जो काम कर रहा हूँ उसकी वजह से मुझे जीवन के लगभग सभी क्षेत्रों में जुड़े दिलचस्प लोगों से नियमित रूप से मिलने का मौका मिलता है। मैं फिल्म निर्माताओं, कवियों, प्रतिभाशाली कॉलेज के छात्रों, बुद्धिमान शिक्षकों और दूरदर्शी उद्यमों से मिला हूँ। इनके साथ हुई मुलाकातों ने मुझे कुछ ना कुछ सिखाया है, जिसकी वजह से मेरे दृष्टिकोण को एक आकार प्राप्त हुआ है। हाल ही में मैं एशिया के शीर्ष सीईओ के साथ रात का खाना खा रहा था। मैंने उससे उसकी अलौकिक सफलता का राज पूछा तो वह मुस्कुराया और कहा, मैं सोचने के लिए वक्त निकालता हूँ। आंखें बंद करके वह कम से कम 45 मिनट तक गहराई से सोचता है। वह ना तो ध्यान करता है, ना ही प्रार्थना करता है, वह सिर्फ सोचता है। कभी-कभी वह व्यापार की चुनौतियों का विश्लेषण करता है। कई बार वह नए बाजारों के बारे में सोचता है, तो कभी-कभी वह अपने जीवन का आत्मविश्लेषण करता है और सोचता है कि उसे जीवन में कुछ हासिल करने के लिए क्या करना चाहिए। वह निजी और व्यावसायिक तरक्की के सपने देखता रहता है। कभी-कभी तो वह 6 से 8 घंटे सोचने के लिए बिताता है। आंखें बंद करके शांत, स्थिर बैठकर वह सोचता रहता है। नेतृत्व के साथ ही जीवन में सफल होने के लिए सोचने के लिए समय निकालना सबसे बेहतरीन तरीका है। बहुत सारे लोग अपने दिन का ज़्यादातर अच्छा समय कार्य का निष्पादन पहलू पर खर्च करते हैं। हाल ही में मेरे एक ग्राहक ने मुझसे कहा, रॉबिन, कभी-कभी मैं इतना व्यस्त होता हूँ कि मुझे पता ही नहीं चलता कि इतना व्यस्त होकर मैं क्या कर रहा हूँ। लेकिन अगर वह गलत चीज़ों के साथ व्यस्त हुआ तो क्या होगा? कुछ बातें निराशाजनक होती हैं, जैसे कि पहाड़ी की चोटी पर पहुंचने के लिए समय बिताना, अपनी शक्ति खर्च करना और चोटी पर पहुंचने के बाद पता चलना कि आप गलत पहाड़ी पर पहुंचे हैं। सही पहाड़ी पर पहुंचने के लिए सोचना और उस पर अमल करना जरूरी होता है। प्रबंधन विशेषज्ञ पीटर डरकन ने सही कहा है, जो काम आपको नहीं करना है और अगर वही आप बड़ी कुशलता और मेहनत से करते हैं तो उसके जैसा निकम्मा काम दूसरा कुछ भी नहीं है। महानता की तरफ चलने के लिए पहला कदम है रणनीतिक सोच। इसके बाद सफलता आती है। अच्छी तरह सोचने से ही आप अपनी प्राथमिकताओं को अच्छी तरह समझ पाएंगे और जान जाएंगे किस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। इसके बाद आप सही और ठोस कदम उठाएंगे। ज़्यादा सोचने पर आपकी प्रतिक्रियाशीलताएं कम हो जाएंगी। अपने समय का सही उपयोग करना आप शुरू कर देंगे। आपका सोचने का समय आपको नए विचारों से प्रेरित करेगा, जिससे आप अपना बड़ा सपना पूरा कर पाएंगे।
लुइस कैरोल ने एलिस इन वंडरलैंड में इस मुद्दे पर बहुत ही अच्छी तरीके से उजागर किया है। एलिस ने कहा है, कोशिश करने का कोई फ़ायदा नहीं है, असंभव बातों पर कोई विश्वास नहीं कर सकता। इस पर रानी ने कहा, मैं साहस के साथ यह कहूँगी कि तुमने ज़्यादा अभ्यास नहीं किया। रानी ने आगे कहा, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी, मैं हमेशा आधे घंटे तक यह करती थी। मेरा मानना है कि सुबह के नाश्ते के पहले मैं छह असंभव चीज़ें पूरी कर लेती थी। Lesson 4, अतिरिक्त मेहनत से होती है नेतृत्व की शुरुआत। Audio book by millionaire minds. मैं अपने दोनों बच्चों कोल्बी और बियांसा को स्कूल छोड़कर दफ्तर की ओर जा रहा था कि मेरे मन में कुछ विचार आया और मैंने गाड़ी रोक दी। आपसे कुछ बातें बांटने के लिए मैं यहाँ सड़क के किनारे बैठकर अपना चश्मा आंखों पर लगाकर अपने ब्लैकबेरी में टाइप करने लगा। यह विचार था नेतृत्व और सफलता जो अतिरिक्त मेहनत से शुरू होती है। साधारण आदमी अतिरिक्त मेहनत करने के बारे में ज़्यादा सोचता नहीं है, लेकिन किसने कहा कि आप साधारण हो? नेतृत्व उस समय नज़र आता है जब एक विक्रेता एक थकान भरे दिन के अंत में भी अतिरिक्त लोगों से मिलता है। यह इसलिए नहीं है कि वह बेहद आसान काम है, बल्कि इसलिए क्योंकि यह सही काम है। एक प्रबंधक का नेतृत्व उस समय नज़र आता है जब वह पूरी मेहनत और लगन से एक रिपोर्ट तैयार करता है और बाद में फिर उसमें सुधार लाकर उसे बेहतरीन बनाने की कोशिश करता है। एक टीम का नेतृत्व उस समय नज़र आता है जो ग्राहकों से एक वादा कर उसे पूरी तरह जानकारी देती है और फिर उसी वादे को पूरा करने के लिए और मेहनत करती है। एक साधारण इंसान में नेतृत्व उस समय नज़र आता है जब वह ठंड के दिन में घर की गर्मी में रहने के बजाय जूते पहनकर बाहर सड़क पर दौड़ने के लिए जाता है। यह इसलिए नहीं है कि सुबह दौड़ना मज़ेदार है, बल्कि इसलिए कि उसमें समझदारी है। कृपया इस विचार पर अच्छी तरह सोचें। मुझे लगता है वह बहुत ही महत्वपूर्ण विचार है। हमारे बीच जो असाधारण कैरियर कर शानदार जीवन जी रहे हैं, वह अपना काम और श्रेष्ठ करने के लिए अतिरिक्त मेहनत करते हैं। साधारण आदमी ज़्यादा मेहनत नहीं करता, लेकिन आपसे किसने कहा कि आप साधारण हो? Lesson 5, व्यापार मतलब रिश्ता। Audio book by millionaire minds. इस चैप्टर को लिखते समय मैं फ्रैंकफर्ट के एक हवाई जहाज़ में बैठा हूँ। कल मैंने मेरी किताब the monk who sold his Ferrari को विश्व भर में वितरित करने वाले प्रकाशक के साथ मुलाकात की थी। प्रत्येक शरद ऋतु में फ्रैंकफर्ट में आयोजित विश्व बुक मेले में लगभग ढाई लाख प्रकाशक हिस्सा लेते हैं। आज मेरा इस यात्रा का बीसवां दिन था, जिसके तहत मैं अपनी किताबों के प्रचार के लिए उस पर व्याख्यान देने के लिए भारत से इस्तानबुल की ओर सफ़र कर रहा था।
भारत मेरा सबसे पसंदीदा देश है, जहाँ मैं जाना चाहता हूँ और वहाँ से जर्मनी के इस छोटे शहर में पहुँचा था। इन तीन सप्ताह के सफ़र में मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। कई दयालु लोगों से मिला जिन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया। उन लोगों से मिलकर प्रभावित हुआ जो एक मुकाम पर पहुँचे हैं और बेहतरीन जीवन जी रहे हैं और उन्होंने खुद का एक उदाहरण स्थापित कर दिया है। मोटे तौर पर कहूँ तो कुछ बातें संबंधों के निर्माण से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने की बात करती हैं। मुझे याद आ गई, हम कितनी आसानी से भूल जाते हैं कि व्यापार और जीवन में मानवीय रिश्ता भी होता है। मेरी इस यात्रा के दौरान किताबों की दुकान पर किताबें खरीदने वाले पाठक के किताब पर मैं हँसते हुए हस्ताक्षर कर रहा था। नेतृत्व विकास पर काम करते वक्त मैंने अपने ग्राहकों के साथ खाना खाया है। मेरे प्रकाशकों के साथ मैंने कॉफ़ी पी है। मुझे पता है कि इस क्षेत्र के यह लोग मेरा संदेश चारों तरफ़ फैला रहे हैं, जिससे लोग मेरे बारे में जानने लगे हैं। एक बहुत ही सुंदर विचार। लोग जानना चाहते हैं कि आप असली हैं, आप दयालु, सभ्य और भरोसेमंद हैं। वह आपकी आँखों में आँखें डालकर यह देखना चाहते हैं कि आप किस चीज़ से बने हो। वह यह जानना चाहते हैं कि आप किस जुनून के तहत उस स्थान पर पहुँचे हो। और जब उन्हें भरोसा होता है कि आप वाकई सच्चे हो तो वह दिल की किताब आपके सामने खोल देते हैं। जब वह देखते हैं कि आपके दिल में उनके लिए रुचि है तो वह आप पर भरोसा करने लगते हैं और आपकी रुचि को अपने दिल में जगह देते हैं। जब उन्हें पता चलता है कि आप बहुत ही अच्छे हो तो वह भी आपके प्रति अच्छे बन जाते हैं। इसी भरोसे की वजह से आपका कैरियर आपके जीवन के साथ ही उस जगह पहुँच जाता है, जिसे विश्व स्तरीय उपलब्धि माना जाता है। यह आसानी से बोला जाता है कि लोग सिर्फ़ उन्हीं लोगों के साथ संबंध बनाते हैं जिन्हें वे चाहते हैं और जो उन्हें अच्छे लगते हैं। मुझे पता है, यह बहुत ही सरल बात है। बावजूद इसके, हम में से बहुत सारे लोग इस परमात्मिक महत्व की बात पर गौर नहीं करते हैं। सफलता मूलभूत सिद्धांतों के आसपास स्थिरता पर निर्भर रहती है। केवल एक ही चीज़ ऐसी है जो रॉकेट विज्ञान को, केवल एक ही ऐसी चीज़ है जो रॉकेट विज्ञान ही रॉकेट विज्ञान है। इसलिए मैं आपको आमंत्रित करता हूँ कि दफ्तर छोड़कर लोगों से रिश्ता बनाना शुरू करें, इससे अच्छी बातें ही होंगी। जब तक आप अपनी जगह से हिलेंगे नहीं, कुछ नहीं होगा। आप उनसे हाथ मिलाओ, लंच करो, वास्तविक रुचि दिखाओ, अपनी सद्भावना बिखेरो, अपनी बातों का प्रचार करो। याद रखें, अगर आप चाहते हैं कि कोई आपका हाथ थामे, इसके लिए सबसे पहले आपको उसके दिल को छूना होगा और यह व्यवसाय पूरी तरह रिश्तों पर आधारित है।
Lesson 6, खुशमिजाज इंसान कैसे बने, audiobook by millionaire minds. मेरा यह विचार जिन अधिकारी और उद्यमों को मैं सिखाता हूँ उन पर काफ़ी कारगर साबित हुआ है। मैंने उन्हें सिखाया, अगर आप जीवन में खुश रहना चाहते हैं तो वह काम ज़्यादा से ज़्यादा करें जिसे करने में आपको खुशी मिलती है। मुझे पता है यह सीधा और सरल नज़र आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। बचपन में हमारा दिल कई तरह के काम करना चाहता है, लेकिन उन्हें करने से हमें रोका जाता है। मेरे एक सीईओ ग्राहक ने एक बार मुझसे कहा था कि जब वह छोटा था तब वह साइकिल लेकर दूर तक अकेले सवारी करना चाहता था। बचपन में मैंने इसे छोड़ दिया क्योंकि काम करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, लेकिन आज भी साइकिल पर घूमने जाने का वह दिन मैं भुला नहीं पाता। वह मेरे जीवन का सबसे अच्छा दिन था। मेरे एक उद्यमी ग्राहक ने मुझे बताया कि बचपन में वह एक रॉक बैंड में ड्रम बजाने का काम करता था। वह जीवन के बेहतरीन पल थे। अपना कारोबार शुरू करने के बाद व्यस्तता की वजह से उन्होंने ड्रम बजाना बंद कर दिया। वह कहते हैं, ड्रम बजाना मैं भूल चुका हूँ, मैंने उसे खो दिया है। आप यह करें, जीवन में आनंद देने वाली और दिल को पसंद आने वाली 10 महत्वपूर्ण भावनाओं और 10 गतिविधियों को एक नोटबुक या डायरी में नोट कर लें। इसके बाद आने वाले 10 सप्ताह के कार्यक्रम में इनमें से एक गतिविधि को शामिल करें, शक्तिशाली सोच। आपने सूची में जो काम लिख रखे हैं उसे आपको करना ही है, जब तक कि आप अपना कार्यक्रम बदलते नहीं हैं। सूची में लिखे कार्यक्रम सिर्फ एक परिकल्पना होते हैं और असाधारण इंसान कल्पनाओं पर उल्लेखनीय जीवन की रचना नहीं करते। वह बिना गलती किए अपने काम को पूरा करने की कोशिश कर अपनी महत्ता साबित करते हैं और अपना काम पूरा करते हैं। यह 10 हफ्ते का कार्यक्रम कारगर साबित होगा जब आप उन कामों को कर रहे होते हैं जो आपके दिल से जुड़ा था, लेकिन जिसे आप भुला चुके हैं, जिसे करते हुए आपको खुशी होती थी। दोबारा जब आप उन कामों को करते हैं तो आपका जीवन खुशियों से भर जाता है और आप खुशहाल हो जाते हैं। इस Audiobook को पूरा सुनने के लिए आपका धन्यवाद। आशा करता हूँ कि Robin Sharma के ये 6 लेसन आपको पसंद आए होंगे। आप इनमें से कौन सा लेसन अपनी लाइफ में उतारने वाले हैं, इसको कमेंट बॉक्स में लिखिए।
हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे।